हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ आंवले की एकदम टेस्टी और हेल्दी चटनी की recipe. तो दोस्तों चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। आंवले की चटनी बनाने के लिए हमने यहाँ पे आंवले को इस तरह से, से कट कर लिया है। तो हमने यहाँ पे छः सात आंवले लिए थे, जिसको कि हमने इस तरह से अच्छे से पानी से धुल के इस तरह से छोटे छोटे टुकड़े में कट कर लिया है, जिससे कि आसानी से अच्छे से पीस जाए। इसी के साथ में हमने यहाँ पे चार हरी मिर्च ली है। आप जितना तीखा बनाना हो उस अनुसार यहाँ पे मिर्च का उपयोग कर लें। यहाँ पे हमने थोड़ा सा ये हरा धनिया लिया है और एक टुकड़ा अदरक लिया है। तो यहाँ पे हमने इस तरह से, से आंवले को कट करके इसके से छोटे छोटे टुकड़े कर लिए थे। ये देखिए इस तरह से, से हमें इसके बीज को निकाल देना है। तो इस तरह से हमने यहाँ पे सभी आंवले को कट कर लिया है और अब इन सभी चीज़ों को हम एक ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे। तो यहाँ पे इस ग्राइंडिंग जार में हमने यहाँ पे इस तरह से छोटे टुकड़े में कटा हुआ आंवला डाल दिया है। और अब इसी के साथ में इसमें हम ये अदरक को भी इस तरह से थोड़े छोटे पीसेस में कट करके डाल देंगे और ये हरी मिर्च को भी इसे दो टुकड़े में इसे करके डाल देंगे। अब इसमें हम ये हरा धनिया को भी इसे कट करके डाल देंगे और बस इसके बाद दो तीन चीज़ें हम और ऐड करेंगे। बस हमारी चटनी बनके तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पे हमने धनिया को डाल दिया है। अब इसमें डाल देंगे हम आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर, आधा छोटा चम्मच इसमें हम डालेंगे काला नमक और एक छोटा चम्मच इसमें हम नमक डालेंगे। तो काला नमक और नमक दोनों को ही स्वाद के अनुसार उपयोग करें। तो हमने यहाँ पे ये नमक भी डाल दिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे हम ढक्कन लगा के एकदम बारीक पीस के तैयार कर लेंगे। बस थोड़ा सा ही यहाँ पे हमें पानी का उपयोग करना है। तो हमने यहाँ पे पानी को डाल दिया है। अब हम ढक्कन लगा के इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो ये लीजिए दोस्तों, ये देखिए हमारी चटनी एकदम परफेक्ट बन के तैयार हो गई है। तो ये लीजिए दोस्तों, आंवले की चटनी हमारी सर्व करने के लिए तैयार है। दोस्तों आप भी एक बार इस तरह से आंवले की चटनी को ज़रूर से बनाइएगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है दोस्तों और इसके साथ में तो ये हेल्दी है भी। हम तो आंवले को ऐसे खाना नहीं पसंद करते हैं, लेकिन इस तरह से चटनी बन जाए तो सभी सभी खूब पसंद से खाते हैं। तो दोस्तों आप भी इस तरह से आंवले की चटनी को बनाइए और इसके मज़े उठाइए। आपको हमारी recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और उसी के साथ में दोस्तों बगल में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आने वाली नई नई recipe की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों जल्दी मिलते हैं एक ऐसी ही नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय।